Hey folks, welcome to our channel FinnRebus। आज के एपिसोड में हम डिस्कस कर रहे हैं three black crows. यस, हमारी जो Technical Analysis की सीरीज है जिसमें हमने बहुत सारे candlestick pattern अब तक डिस्कस करते चले आ रहे हैं, प्राइस एक्शन के साथ ट्रेड कैसे लेना है, इन डेप्थ हम हमने हर एपिसोड में कवर किया है। तो आज के एपिसोड में हम डिस्कस करेंगे three black crows. Three black crows एक ऐसा candlestick pattern है जिसे हम कह सकते हैं bearish candlestick pattern है, जिसके साथ within shorter period of time हम अच्छी चंक बनाते हैं, एक थिक प्रॉफिट ले जाते हैं। ओके, सो अगर आपको भी three black crows के बारे में जानना है, सीखना है, समझना है, ट्रेड कैसे लेना है, स्टॉप लॉस कहाँ लगाना है, किस तरह से हम three black crows को लाइव मार्केट में आइडेंटिफाई कर पाते हैं, तो इस एपिसोड में आप बने रह सकते हैं। सो, जैसा कि हमने अभी थोड़ी देर पहले डिस्कस किया कि three black crows एक बेरिश रिवर्सल candlestick pattern है। एक अच्छे खासे अपट्रेंड के बाद टॉप में, एक अच्छे खासे अपट्रेंड के बाद अगर टॉप में हमें three black crows की फॉर्मेशन दिखती है तो हमें ये समझना चाहिए कि अब हमें जरूरत है अपनी स्ट्रैटेजी चेंज करने की। अब हमें जरूरत है, जब हम हायर हाईज और हायर लोज के साथ ट्रेड कर रहे थे, यानी कि मार्केट अप ट्रेंड थी, तब हम बाय करके चल रहे थे। अब हमें जरूरत है अपनी स्ट्रैटेजी चेंज करने के लिए। अब यहाँ से मार्केट बेरिश जोन में जा सकता है, यहाँ से मार्केट मंदी में जा सकता है। ओके, चलिए अब जान लेते हैं कि ये three black crows की फॉर्मेशन कैसे होती है, शेप कैसा होता है three black crows का। ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर यहाँ पर एक कैंडल, कैंडल का शेप आप देख लीजिएगा, ये स्ट्रेट ऐसे। ओके, दूसरी कैंडल बनती है ये हमारी। ओके, तीसरी कैंडल बनती है ये हमारी। ओके, अब चूंकि ये बेरिश रिवर्सल candlestick pattern है तो हम इसे करेंगे रेड कलर। ओके, ये हो गया हमारा रेड कलर। अब आप सोच रहे होंगे कि अगर ये कैंडल रेड है तो हम इसे ब्लैक क्रोज क्यों कह रहे हैं, राइट? वैसे तो इसके बहुत सारे आंसर हैं, लेकिन इसका जो लॉजिकल आंसर है वो ये है कि ये बहुत पुरानी candlestick pattern है। जब सॉफ्टवेयर इतने डेवलप नहीं हुए थे, हमारे candlestick pattern में ग्रीन और ब्लैक कलर नहीं थे, ग्रीन एंड रेड कलर नहीं थे, उसके जगह पे थे व्हाइट एंड ब्लैक कलर। तो जो बुलिश कैंडल थी वो व्हाइट कलर में होती थी और जो बेरिश कैंडल होती थी वो ब्लैक कलर में होती थी। क्योंकि ये बेरिश रिवर्सल candlestick pattern है, इसीलिए इसमें जो कैंडल की फॉर्मेशन होती वो ब्लैक होती, और ब्लैक होती तो ब्लैक डायरेक्ट रिलेटेड है क्रोज से, तो three black crows इसका नाम पड़ गया। ओके, ये लॉजिकल आंसर है।
ओके, गूगल में और भी बहुत सारे आंसर होंगे, अगर आपको जानना होगा तो गूगल कर लीजिएगा। ओके, चलिए, तो इस तरह से हमारी जो पहली कैंडल है, ये हमारी फर्स्ट कैंडल है, ये सेकंड है, ये थर्ड कैंडल है। Okay, market already up trend में है। ओके, यहाँ से मार्केट अप ट्रेंड में आ रही है, हायर हाइज बनाते आ रही है। ओके, और टॉप में अगर हमें three back to back three candle bearish candle हमें देखने को मिलते हैं तो इसका मतलब ये है कि ये फॉर्मेशन three black crows की है। ओके, इस candlestick pattern को three black crows कहते हैं। अब इसका सेंटिमेंट क्या है, क्यों ये इतना reversal सिग्नल जनरेट करता है? यहाँ से मार्केट अप ट्रेंड में जा रही थी, यहाँ पर जब फर्स्ट कैंडल बनती है, अच्छा ये जरूरी नहीं है कि जिस कैंडल की साइज मैंने बनाई है बैक टू बैक उस कैंडल की साइज वैसे ही हो, छोटी बड़ी हो सकती है। ये हो सकता है ये पहली कैंडल बहुत छोटी हो, दूसरी कैंडल उससे बड़ी हो, तीसरी कैंडल उससे बड़ी हो। ओके, लेकिन बैक टू बैक इस तरह से अगर बेरिश कैंडल की फॉर्मेशन होती है तो हमें क्या दिखाता है, ये हमें सेलर्स का स्ट्रेंथ दिखा रहा है। ओके, किस तरह से अप ट्रेंड के बाद अब सेलर्स हावी हो रहे हैं तो बायर्स अब कमजोर पड़ रहे हैं, ये दिखा रहा है। बैलेंस ऑफ पावर किसके पास है? बैलेंस ऑफ पावर अब सेलर्स के पास है। हर एक कैंडल अपनी स्टोरी बताता है, हर एक कैंडल अपना बैटल बताता है कि अब जीत किसकी हुई, बायर्स की हुई या सेलर की हुई। तो इस अप ट्रेंड के बाद जब three candle bearish candle back to back बनते हैं तो हम उस जिसे नाम देते हैं three black crows का, ये सिंपली बताता है कि बैलेंस ऑफ पावर सेलर्स के पास है। तो अब मार्केट बेरिश होगी। अब ट्रेड कैसे लेना है इसके साथ? देखिए, ट्रेड लेने के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है कि हम इस फॉर्मेशन को एक्यूरेटली देख लें। फर्स्ट ऑफ ऑल ये हमारी जो पहली कैंडल है उसके उसके बीच से दूसरी कैंडल शुरू होनी चाहिए, यानी कि उसके 50% से नीचे से हमारी सेकंड कैंडल होनी चाहिए और उसके हाफ के नीचे से हमारी थर्ड कैंडल होनी चाहिए। ओके, अगर ये गैप अप होता है, गैप अप होता है तो भी चलता है, गैप अप होता है तो अच्छी बात होती है। ओके, सेकंड कैंडल और थर्ड कैंडल। अब अगर हमारी नेक्स्ट कैंडल यानी थर्ड कैंडल के बाद जो नेक्स्ट कैंडल बनती है वो अगर गैप डाउन होता है उसमें, ओके, गैप डाउन होता है, ये हमारी कैंडल बनती है, तो इस कैंडल के लो से हम अपनी शॉर्ट सेलिंग की पोजीशन लेंगे। वैसे शॉर्ट सेलिंग सिर्फ इंट्राडे में ही हो सकती है और स्पेशलिटी ये है कि ये जो three black crows की फॉर्मेशन है वो फाइव मिनट्स के चार्ट में, फिफ्टीन मिनट्स के चार्ट में, वन आवर के चार्ट में अक्सर देखने के लिए मिल जाते हैं, फ्रीक्वेंटली आते हैं ये three black crows की फॉर्मेशन और बहुत इफेक्टिवली वर्क करते हैं। ओके, सो अगर आप इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं तो आप इस चार्ट पैटर्न को फाइव मिनट्स और फिफ्टीन मिनट्स और वन आवर के चार्ट पैटर्न में इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं और अकॉर्डिंगली ट्रेड ले सकते हैं। वैसे कहा जाता है अगर आप इंट्राडे ट्रेडर हैं तो फाइव मिनट्स और फिफ्टीन मिनट्स आपके लिए बेस्ट है। ओके, सो इस तरह से हमें थर्ड कैंडल के नीचे का जो हमारी जो कैंडल होगी वहां पर हम शॉर्ट सेलिंग की पोजीशन लेंगे और थर्ड कैंडल के ऊपर का हमारा होगा स्टॉप लॉस। ओके, वैसे स्टॉप लॉस आप अपने अकॉर्डिंगली बड़ा या छोटा रख सकते हैं। इस शॉर्ट सेलिंग की पोजीशन से और स्टॉप लॉस के पॉइंट तक आपका जो रिस्क होना चाहिए वो दो परसेंट के रिस्क रिवॉर्ड रेशियो को ध्यान में रखकर ही होना चाहिए, जितना आप रिस्क बेयर कर पाए। ओके, कभी कभी कैंडल बड़ी हो जाती है तो स्टॉप लॉस हम बड़ा रख लेते हैं, जो कि फिर स्टॉप लॉस हिट हो जाता है और फिर हमें लगता है कि हमने आज पाया तो कुछ नहीं, खोया बहुत सारा। ओके, सो इस तरह से हम स्टॉप लॉस रखेंगे। अब इसके साथ में हमारा टारगेट क्या होना चाहिए? अच्छा, टारगेट जाने से पहले जब तक हमें वैसे टारगेट में जब तक हमें बुलिश रिवर्सल candlestick pattern ना दिखे तब तक हम इसे अपना कंटिन्यू कर सकते हैं, ट्रेल करते रहते हैं। प्रीवियस कैंडल के हाई का हमारा स्टॉप लॉस होगा, इस तरह से हम स्टॉप लॉस ट्रेल करते जाएंगे और जब तक हमें bullish candlestick pattern reversal pattern ना दिखे तब तक हम अपनी प्रॉफिट बुक नहीं करेंगे। एंड सेकेंड थिंग कि अगर इस three black crows के साथ अगर हमें फिर यहाँ पर बुलिश कैंडल दिखती है, ओके, यहाँ पर एक बुलिश कैंडल दिखती है, नहीं बायर्स भी अपना जोर लगा रहे हैं कि नहीं यहाँ से तो अब ऊपर जानी चाहिए मार्केट, तो यहाँ पर अगर आपको बुलिश कैंडल दिखती है, यहाँ पर बुलिश कैंडल दिखती है, ओके, यहाँ पर बुलिश कैंडल दिखती है और बुलिश कैंडल बढ़ते बढ़ते यहाँ तक आ जाती है, पर ये जो हाई है, थर्ड कैंडल का जो हाई है वो ये नहीं तोड़ पाता, यानी कि बायर्स बैलेंस ऑफ पावर जो बायर्स के पास था, आया था टेम्पररी बेसिस पे, वो ये हाई नहीं तोड़ पाते हैं, वापस मार्केट नीचे आ जाती है। तो ये जो है, ये जो अप ट्रेंड थोड़ा सा पुल बैक पुल बैक हुआ और वापस मार्केट नीचे आई, ये एक कंफर्मेशन होता है, कंफर्मेशन होता है कि नहीं यहाँ से मार्केट वाकई में बेरिश हो जाएगी। अगर ऐसा कुछ पुल बैक आने के बाद ये हाई नहीं तोड़ पाता है, वापस नीचे आ जाता है, तो ये कंफर्मेशन होता है कि यस यहाँ से मार्केट डेफिनेटली बेरिश हो गई है। बायर्स ने ट्राई तो किया लेकिन वो मार्केट को अप ट्रेंड में नहीं ले जा पाए, तो यहाँ पर बैलेंस ऑफ पावर सेलर के पास है। तो ये कंफर्मेशन ही, कोशिश करिए कि इस तरह का कंफर्मेशन आपको डेफिनेटली मिले three black crows के पास। ओके, सो उसके बाद अगर ये कंफर्मेशन मिलता है तो फिर तो आप श्योर हो जाएंगे और उसके बाद आप शॉर्ट सेलिंग की पोजीशन लेंगे, अकॉर्डिंगली स्टॉप लॉस ट्रेल करते जाएंगे और प्रॉफिट बुक करेंगे। ओके, सो इस तरह से हमें ट्रेड करना है three black crows के साथ। अब एक अच्छा हैक हो सकता है वॉल्यूम बार की स्ट्रैटेजी। वॉल्यूम बार, जैसे कि यहाँ पर three black crows की फॉर्मेशन हुई, यहाँ पर नीचे हमारा वॉल्यूम है, तो आप वॉल्यूम को अगर स्टडी कर रहे होंगे तो यहाँ पर फर्स्ट जब फर्स्ट ब्लैक रो बनता है तो वहां पर वॉल्यूम कुछ ऐसा होता है, ओके, एक बार बनता है। सेकंड कैंडल जब बनती है तो सेकंड कैंडल अगर सेकंड कैंडल का वॉल्यूम अगर थोड़ा बड़ा हो।
थर्ड कैंडल का वॉल्यूम थोड़ा और बड़ा हो। ओके, सो इस तरह से, इस तरह से बढ़ते क्रम में, बढ़ते क्रम में अगर वॉल्यूम हो तो हमें एक और कंफर्मेशन हो जाता है कि यस, सेलर्स धीरे धीरे बढ़ रहे हैं, बैलेंस ऑफ पावर सेलर के पास है, स्ट्रेंथ सेलर में काफी ज्यादा है, तो ये मार्केट अब अप ट्रेंड नहीं रहा, अब ये बेरिश जोन में जा चुका है। सो, इस तरह से हम वॉल्यूम बार की मदद से भी three black crows की फॉर्मेशन के साथ ट्रेड ले सकते हैं और एक अच्छा चंक बना सकते हैं। चलिए अब लाइव मार्केट में देखते हैं, चार्ट में जाकर देखते हैं कि three black crows हम आइडेंटिफाई कैसे करेंगे। ये टाटा पावर का चार्ट है, हम 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम पे देख रहे हैं। एक अच्छे खासे अप ट्रेंड के बाद यहाँ पर हमें three black crows की फॉर्मेशन दिख रही है। वैसे ये जो कैंडल है, ये कैंडल अगर हम इंडिविजुअल कैंडल की बात करें तो ये एक बेरिश रिवर्सल candlestick pattern है। अगर आप इस कैंडल को आइडेंटिफाई कर रहे, पा रहे हैं तो प्लीज आप कमेंट में ज़रूर लिखें कि ये कैंडल, स्पेशली ये पर्टिकुलर कैंडल कौन सा candlestick pattern है। ओके, कमेंट कीजिए। इसके अलावा अगर हम three black crows की माने तो three black crows, नाम तो three black crows है, लेकिन ये फोर कैंडल भी हो सकती है, फिफ्थ कैंडल भी हो सकती है। ओके, यहाँ पर अगर हम फर्स्ट कैंडल इसे माने, सेकंड कैंडल इसे माने और थर्ड कैंडल इसे माने तो फॉर्मेशन की बात करें तो ये फिफ्टी परसेंट के नीचे की ये कैंडल है और सेकंड कैंडल के फिफ्टी परसेंट के नीचे ये थर्ड कैंडल है। सो इस तरह से ये हमारा थ्री ब्लैक की क्रोज की फॉर्मेशन दिख रही है हमें। इसमें इसमें छोटी विक है, इसमें भी थोड़ी छोटी विक है, इसमें भी छोटी विक है। कभी-कभी किसी कैंडल में नीचे विक नहीं होती, जिसे हम मारूबोजू कैंडल भी कहते हैं, मारूबोजू candlestick pattern भी कहते हैं। इसे भी हम Technical Analysis की सीरीज में ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। आप अगर ने अगर नहीं देखा है मारूबोजू तो आप उसे जरूर देखें। ओके, क्योंकि मारूबोजू candlestick pattern अपने आप में बहुत अच्छा स्ट्रेंथ दिखाती है, चाहे वो बायर्स का हो चाहे वो सेलर्स का हो। सो, इस तरह से ये three black crows की फॉर्मेशन होती है। आप यहाँ पर देख रहे होंगे अगर हमें ट्रेड लेना होगा तो इसके नीचे का, ये जो हमारी थर्ड कैंडल है उसका जो विक है उसके नीचे का हम शॉर्ट सेल की पोजीशन लेंगे। ओके, कायदे से ट्रेड हमारा शॉर्ट सेल की पोजीशन यहाँ से स्टार्ट होनी चाहिए। यहाँ पर देख रहे होंगे एक अच्छा एक छोटा सा पुल बैक भी आया है, लेकिन ये जो हाई है हमारा थर्ड कैंडल का हाई है, ये जो थर्ड कैंडल का हाई है इसे क्रॉस नहीं कर पाता ये पुल बैक और वापस मार्केट यहाँ से नीचे आ जाती है। तो कायदे से हमारा जो थर्ड कैंडल है उसके थर्ड कैंडल के थर्ड कैंडल के लो का, यानी कि यहाँ से हमारी शॉर्ट सेल की पोजीशन होनी चाहिए। ओके, शॉर्ट सेल की पोजीशन होनी चाहिए। स्टॉप लॉस कहाँ लगाएंगे? थर्ड कैंडल के ऊपर का होगा हमारा स्टॉप लॉस। इस तरह से हम हाई का, प्रीवियस कैंडल की हाई का स्टॉप लॉस ट्रेल करते जाएंगे और ट्रेड में बने रहेंगे तब तक जब तक हमें कोई बेरिश कोई बेरिश रिवर्सल candlestick pattern नाम, कोई बुलिश रिवर्सल candlestick pattern नाम दिखे या फिर कोई ऐसा टेक्निकल इंडिकेटर जो हमें बाय का सिग्नल प्रोवाइड कर रहा है। ओके, तब तक हम अपनी प्रॉफिट ट्रेल कर सकते हैं। सो, इस तरह से हमें ट्रेड करना है three black crows के साथ।
अगर हम वॉल्यूम की बात करें तो आप वॉल्यूम देख रहे होंगे, ये first candle, second candle, third candle. First और सेकंड कैंडल के बीच में वॉल्यूम का थोड़ा सा माइनर डिफरेंस है, लेकिन अगर ओवरऑल देखा जाए तो ये बढ़ते हुए क्रम में हमें वॉल्यूम दिख रहा है। तो वॉल्यूम बार की स्ट्रेटेजी एक कंफर्मेशन होती है three black crows की। इसके अलावा ये जो हमारा चार्ट है ये फिफ्टीन मिनट्स का चार्ट है। फाइव मिनट्स फाइव मिनट्स और फिफ्टीन मिनट्स के चार्ट में हमें three black crows की फॉर्मेशन अक्सर दिख जाती है और वो हमारे लिए बेनिफिट भी होता है। क्यों? क्योंकि हम फाइव मिनट्स और फिफ्टीन मिनट्स के टाइम फ्रेम पे अगर हम three black crows की फॉर्मेशन देखते हैं तो हम शॉर्ट सेल की पोजीशन ले सकते हैं और शॉर्टर पीरियड ऑफ टाइम में एक थिक मनी बना सकते हैं। लेकिन ये क्या डेली में दिखता है, ये क्या वीकली में दिखता है, ये क्या मंथली में दिखता है? डेफिनेटली दिखता है। इन तीनों टाइम फ्रेम में भी दिखता है, लेकिन इसको हम इस टाइम फ्रेम में यूज करके हम शॉर्ट सेलिंग की पोजीशन नहीं ले सकते हैं। हाँ, अगर इस टाइम फ्रेम पे आपको दिखता है तो आप फ्यूचर में जरूर ट्रेड कर सकते हो। फ्यूचर में सेलिंग का आप जरूर यूज कर सकते हो, दो एक महीने के लिए, दो महीने के लिए, तीन महीने के लिए, जो भी आपका विजन है। ओके, सो इस तरह से हम three black crows के साथ ट्रेड लेते हैं। वैसे अगर three black crows की बात की जाए तो ये अलग-अलग फॉर्मेशन में भी आती है, जैसे कुछ कैंडल्स में, यानी कि फर्स्ट कैंडल कह लो या सेकंड कैंडल कह लो या थर्ड कैंडल कह लो, किसी भी कैंडल में कभी नीचे की विक नहीं होती, किसी में विक लंबी हो जाती है, किसी कोई किसी कैंडल में बिना विक के ही होती है, कोई कैंडल मारुबोजू candlestick pattern हो जाता है। अगर मारुबोजू candlestick pattern के बारे में नहीं पता है तो इसी Technical Analysis के प्लेलिस्ट में मारुबोजू कैंडल को ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है, आप उसे एज अ रेफरेंस जरूर देखें। ओके, सो इस तरह से अलग-अलग कैंडलस्टिक के साथ भी three black crows की फॉर्मेशन होती है और उसका इफेक्ट भी वन एंड द सेम होता है। कभी बॉडी छोटी होती है, कभी बॉडी लंबी होती है, पर मेन थिंग क्या है, बैक टू बैक तीन कैंडल की फॉर्मेशन होती है मिनिमम। तो क्या ये तीन से ज्यादा की हो सकती है क्या? डेफिनेटली हो सकती है, क्योंकि मार्केट नीचे जा रहा है तो ऑब्वियस सी बात है बेरिश कैंडल बने तो ये तो बहुत अच्छी बात है, तीन से भी ज्यादा हो सकती है, लेकिन नाम क्या दिया है, three black crows. मिनिमम तीन कैंडल तो होनी ही चाहिए three black crows के साथ। वॉल्यूम बार की स्ट्रेटेजी हमने ऑलरेडी डिस्कस की। वॉल्यूम बार एक अच्छा हैक हो सकता है three black crows candlestick pattern के साथ ट्रेड लेने का। ओके, इसके साथ साथ हमने चार्ट में भी एनालाइज किया कि किस तरह से three black crows के साथ ट्रेड लेना है, स्टॉप लॉस कैसे लगाना है, किस तरह से एक अप ट्रेंड में मार्केट अगर हो और टॉप में three black crows की फॉर्मेशन हो तो उसके बाद हमें कंफर्म हो जाता है कि अब यहाँ से बेरिश ट्रेंड आने वाला है, यहाँ से मार्केट बेरिश होगी। अगर बीच में एक पुल बैक मिलता है हमें और पुल बैक के बाद और वापस मार्केट नीचे आती है तो ये कंफर्मेशन होता है कि नहीं, यहाँ पर सेलर्स ही हावी हैं। ओके, सो इस तरह के अलग-अलग परसेप्शन स्ट्रेटजी के साथ हमने three black crows के साथ ट्रेड किया, राइट। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में इसी तरह के कुछ इंटरेस्टिंग कंटेंट के साथ। तब तक आप FinnRebus को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you, thank you so much.